फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं अपनी नेक्स्ट himachal gk वीडियो में। अप्रॉक्सीमेट 400 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम देखेंगे जो प्रीवियस एग्जाम में आए हुए हैं। तो चलिए डिस्कस करते हैं उन एमसीक्यू को जो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे टीजीटी एग्ज़ाम के लिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, himachal pradesh ग मीन्स जी कैटेगरी का राज्य स्टेट कब बना? आंसर है 1951 में। जी कैटेगरी का मीन क्या होता है? अ, ऐसी कैटेगरी जिसके अंदर हम ऐसी कोई स्टेट जिसके जो ग्लेशियर और माउंटेन्स को कवर करती हो, तो इस कैटेगरी में मतलब ज्योग्राफिकल व्यू के तरीके से देखें तो ज्योग्राफिकली और ग्लेशियर जिस स्टेट के अंदर आए तो उन्हें हम जी कैटेगरी में काउंट करते हैं। तो ऐसा राज्य कब बना? नाइनटीन फिफ्टीन वन ईयर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, himachal pradesh लोक सेवा आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? himachal pradesh लोक सेवा आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन था? Option C lieutenant general K S Katoch. Lieutenant general K S Katoch. सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ध्यान से याद कीजिए। तो लोक सेवा आयोग क्या होता है? Public service commission. Next बात करते हैं, प्रदेश का प्रथम फर्स्ट डिप्टी चीफ कमिश्नर किस व्यक्ति को बनाया गया? Answer is E Pendle Moon. Answer is E Pendle Moon. Next देखते हैं, 1967 से 1971 के बीच himachal pradesh के किस राज्य के उच्च न्यायालय के अधीनस्थ था? आंसर इज दिल्ली। 1961 से 1971 तक किसके अंडर था? दिल्ली। himachal pradesh के किस राज्य के उच्च न्यायालय के अधीनस्थ था? दिल्ली। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन फाइव, 1963 में राष्ट्रीय जल सेना कैडेट इकाई की स्थापना प्रदेश के किस जिले में की गई थी? आंसर है बिलासपुर। क्वेश्चन क्या हमारा फिर से देखिए, 1963 में राष्ट्रीय जल सेना कैडेट इकाई की स्थापना प्रदेश के किस जिले में की गई थी? बिलासपुर। नेक्स्ट बात करते हैं, थिरौट जल विद्युत परियोजना himachal के किस जिले में है? लाहौल स्पीति। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये थिरौट वाला, काफ़ी पूछा गया है। जो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिसिटी प्लांट है, थिरौट जल विद्युत परियोजना himachal के जिले में स्थित है? लाहौल स्पीति। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में हुआ शिमला नगर निगम चुनाव में नए महापौर के लिए किसे चुना गया है? ये आपका क्वेश्चन ओल्ड है तो इसे आप दोबारा से कंफर्म करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, himachal pradesh के किस स्थान पर घोड़ा प्रजनन केंद्र है? Answer is Lari, Lahaul Spiti. Option C इसका सही है। निम्न में से किस शहर में मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह की मोम की प्रतिमा स्थापित की गई है? Answer is Mandi.
नेक्स्ट बात करते हैं, himachal प्रदेश का वह कौन सा जिला है जिसे himachal की आर्थिक राजधानी के रूप में जाना जाता है? आंसर डी इसका सही है, सोलन। नेक्स्ट बात करते हैं, चंबा शहर के संस्थापक साहिल वर्मा की पत्नी का नाम क्या था? नयना देवी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दो चीज़ें निकल कर आ रही हैं कि चंबा शहर के संस्थापक कौन थे? साहिल वर्मन, और उनकी पत्नी का नाम क्या था? नयना देवी। नेक्स्ट, सुजानपुर टीला की सुप्रसिद्ध होली के मेले की शुरुआत किस राजा ने की थी? संसार चंद। सुजानपुर टीला की सुप्रसिद्ध होली के मेले की शुरुआत किसने की थी? संसार चंद। नेक्स्ट, पुस्तक संसार चंद ऑफ कांगड़ा के लेखक कौन है? जे सी फ्रेंच। पुस्तक संसार चंद ऑफ कांगड़ा के लेखक कौन है? जे सी फ्रेंच। प्रसिद्ध आयुर्वेदिक कॉलेज इनमें से किस स्थान पर है? पपरोला। ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपको पता भी होगा। प्रसिद्ध आयुर्वेदिक कॉलेज किस स्थान पर है? पपरोला। नेक्स्ट, मुख्य पूर्व मुख्यमंत्री, क्योंकि ये पहले के क्वेश्चन है तो इनको थोड़ा एडिट कर लीजिएगा। पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के किस प्रसिद्ध राजा के पुत्र है? राजा पद्म सिंह। पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह किस किस प्रसिद्ध राजा के पुत्र है? राजा पद्म सिंह। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरमौर का पूरा नाम क्या था? सुलोकिना। सिरमौर का पूरा नाम क्या था? सुलोकिना। सुलोकिना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्जुन गुफा himachal के किस जिले में स्थित है? कुल्लू। अर्जुन गुफा himachal के किस जिले में स्थित है? कुल्लू। नेक्स्ट बात करते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंग अनुपात सेक्स रेशो के लिए himachal प्रदेश के किस जिले ने भारत के 640 जिलों में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? लाहौल स्पीति। तो 2011 जनगणना के सर्वाधिक लिंग अनुपात के लिए himachal प्रदेश के किस जिले ने भारत के 640 जिलों में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? लाहौल स्पीति। नेक्स्ट, जामलू देवता के नाम से किसे जाना जाता है? ऋषि जमदग्नि। जामलू देवता के नाम से किसे जाना जाता है? ऋषि जमदाग्नि। नेक्स्ट, कुल्लू का दशहरा कितने दिनों तक लगता है? सात दिन। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कुल्लू का दशहरा कितने दिनों तक लगता है? सात दिन। क्षेत्रफल के आधार पर himachal का दूसरा सबसे छोटा जिला कौन सा है? बिलासपुर। क्षेत्रफल के आधार पर himachal का दूसरा सबसे छोटा जिला कौन सा है? बिलासपुर। himachal प्रदेश के मुख्य कितनी रेलवे लाइनें हैं? तीन। himachal प्रदेश में मुख्य कितनी रेलवे लाइनें हैं? तीन। नेक्स्ट, नैना देवी मंदिर किसने बनवाया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर बी वीरचंद ने। नेक्स्ट, बिलासपुर का पुराना नाम क्या था? व्यासपुर। बिलासपुर का पुराना नाम क्या था? व्यासपुर। हिमालयन बॉर्डरलैंड पुस्तक किसने लिखी थी? राम राहुल ने। आंसर इज राम राहुल. ज्वालामुखी संधि के अंतर्गत राजा संसारचंद को कांगड़ा किले सहित कितने गांव महाराजा रणजीत सिंह को देने पड़े थे? ऑप्शन बी 66। तो जो ज्वालामुखी की संधि हुई थी उसके अंदर राजा संसारचंद को कांगड़ा किले के सहित कितने गांव महाराजा रणजीत सिंह को देने पड़े थे? 66। नेक्स्ट, झुग्गा आंदोलन किस जिले में से संबंधित है? बिलासपुर। झुग्गा आंदोलन किस जिले से संबंधित है? बिलासपुर। उस राष्ट्रीय पार्क का नाम बताइए जहां हाल ही में यूनेस्को ने नेचर फेस्ट का आयोजन किया। Great Himalayan national park. Great Himalayan national park. Una का पुराना नाम क्या था? जसवान दून। ऊना का पुराना नाम क्या था? जसवान दून। नेक्स्ट, himachal प्रदेश का एलोरा किसे कहा जाता है? मसरूर मंदिर कांगड़ा। himachal प्रदेश का एलोरा किसे कहा जाता है? मसरूर टेम्पल कांगड़ा। हिम 123 और गंगा थ्री निम्न में से किसकी किस्में हैं? मक्की। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिम 123 और गंगा तीन निम्न में से किसकी किस्में हैं? मक्की की। अदरक उत्पादन himachal प्रदेश का भारत में कौन सा स्थान है? दूसरा। अदरक उत्पादन himachal प्रदेश भारत का कौन सा स्थान है? himachal का दूसरा। himachal प्रदेश वन निगम की स्थापना कब हुई थी? 25 मार्च 1974 में। himachal में फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की कब स्टैब्लिशमेंट हुआ था? ट्वेंटी फिफ्थ मार्च 1974 को। गागुल अभ्यारण्य himachal प्रदेश के किस जिले में है? चंबा। गांगुल अभ्यारण्य कहाँ पर है? चंबा में। नेक्स्ट, himachal प्रदेश का सबसे अधिक बिकने वाला साप्ताहिक समाचार पत्र गिरिराज का प्रकाशन कहाँ से किया जाता है? शिमला। himachal प्रदेश में सबसे अधिक बिकने वाला साप्ताहिक समाचार गिरिराज कहाँ से किया जाता है? शिमला। नेक्स्ट, himachal प्रदेश के किस मंदिर का के विषय में ये धारणा है कि देवी एक टांग से हीन है? जखणी देवी मंदिर। कौन सा है? Option C, Jakhani Devi temple. Himachal Pradesh के किस मंदिर का विषय में धारणा है कि देवी एक टांग? जखणी देवी मंदिर। नेक्स्ट, द्वादश ज्योतिर्लिंग में से कौन सा ज्योतिर्लिंग himachal प्रदेश में है? बैजनाथ। द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से कौन सा ज्योतिर्लिंग himachal में है? बैजनाथ। नेक्स्ट, काशापाट पिछड़ा क्षेत्र किस जिले में है? काशापाट शिमला में। बाला सुंदरी मंदिर किस जिले में है? नाहन सिरमौर के अंदर। बाला सुंदरी मंदिर किस जिले में है? नाहन सिरमौर में। नेक्स्ट, लोहारा किस राज्य की राजधानी रही है? सुकेत। लोहारा किस राज्य की राजधानी रही है? सुकेत। के डी सुल्तानपुरी himachal प्रदेश के छः बार लोकसभा में चुने जाने वाले सांसद का लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र है शिमला। के डी सुल्तानपुरी शिमला। ब्यास गुफा किस जिले में स्थित है? बिलासपुर। ब्यास गुफा किस जिले में स्थित है? बिलासपुर। कुल्लू का दशहरा प्रारंभ करने का श्रेय किसे जाता है? हदीबा। कुल्लू का दशहरा प्रारंभ करने का श्रेय किसे जाता है? हदीबा। हदीभा। नेक्स्ट, ब्यूटी बाग ऑफ शिमला निम्न में से किसकी किस्म है? सेब की। ब्यूटी बाग ऑफ शिमला किसकी किस्म है? सेब की। गुलमर्ग और अशोका किसमें है? आलू की। गुलमर्ग और अशोका किसमें है? आलू की। शाह नहर सिंचाई परियोजना himachal के किस जिले में स्थित है? कांगड़ा। शाह नहर सिंचाई सिंचाई परियोजना himachal के जिले में स्थित है? कांगड़ा।
थ्रॉट जल विद्युत परियोजना 4.50 मेगावाट हिमाचल के ज़िले में स्थित है, लाहौल स्पीति। पश्मीन ऊन निम्न में से किस पशु से प्राप्त होती है? हिमालयन बकरी से। पश्मीन ऊन निम्न में से किस पशु से प्राप्त होती है? हिमालयन बकरी से। शिमला में आलू की खेती किसने शुरू की थी? कैप्टन रॉस ने। शिमला में आलू की खेती किसने की थी? कैप्टन रॉस ने। नेक्स्ट, himachal प्रदेश के किन जिलों में परंपरागत रूप से चाय पाई जाती है? कांगड़ा और मंडी। himachal प्रदेश के किन जिलों में परंपरागत रूप से चाय पाई जाती है? कांगड़ा और मंडी। मंडी का अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेला किस राजा ने शुरू किया था? अजबर सेन ने। मंडी का अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेला किसने शुरू किया था? अजबर सेन। सुकेत रियासत की स्थापना वीरसेन ने की, जिसकी राजधानी थी पांगणा। सुकेत रियासत की स्थापना वीरसेन, जिसने की राजधानी क्या थी? पांगणा। नेक्स्ट, 1870 ईस्वी में बने विक्टोरिया पुल का निर्माण किसने करवाया था? विजय सेन। मंडी रियासत की स्थापना किसने की थी? बाहू सेन ने। हाल ही में भारतीय सेना और रॉयल ओमान आर्मी का संयुक्त सैन्य अभ्यास अल नागा टू himachal प्रदेश में किस जिले में शुरू किया गया था? ये दो हज़ार सत्रह में हुआ था। बकलो चंबा में। बकलो चंबा में। प्राचीन समय का प्रसिद्ध रानी का बाग himachal में किस स्थान पर है? नाहन सिरमौर में। प्राचीन समय का प्रसिद्ध रानी का बाग himachal के रानी का बाग himachal के स्थान पर है, नाहन सिरमौर में। अठारह सौ बयासी ईस्वी में बना शिमला का रिपन अस्पताल को वर्तमान में इस नाम से जा, जाना जाता है दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल। नेक्स्ट, भारतीय उच्च अध्ययन संस्थान जिसे वायसराय लॉज के नाम से भी जाना जाता है को किसने बनवाया था? लॉर्ड डफरीन ने। 26 फरवरी से 28 फरवरी 1948 को हुए सम्मेलन में himachal प्रदेश के नामकरण हुआ। ये सम्मेलन किस जिले में हुआ था? सोलन। सम्मेलन में himachal का नामकरण हुआ था। कब हुआ था? 26 फरवरी से 28 फरवरी 1948 में। कहाँ हुआ था ये? सोलन में। गुड़ गुफर झील किस जिले में है? शिमला। himachal प्रदेश में बनी सबसे पहली जल विद्युत परियोजना कौन सी है? शानन जल विद्युत परियोजना। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे पहली जल विद्युत कौन सी थी? शानन जल विद्युत परियोजना। निम्न में से कौन सी परियोजना निजी क्षेत्र से सबसे निजी क्षेत्र की सबसे बड़ी परियोजना है? कड़छम वांगतू परियोजना। कड़छम वांगतुंग परियोजना। आगे प्रदेश की सबसे बड़ी पार्वती परियोजना दो हज़ार इक्यावन मेगावाट डैश द्वारा चलाई जा रही है, NHPC, national hydro Petroleum corporation. Next, Darbari, Bageshwari और बसंत बहार निम्न में से किसकी किस्में हैं? चाय की। दरबारी, बागेश्वरी और बसंत बहार चाय की। Next, Pathankot Kangra Jogindernagar railway line का निर्माण कब शुरू हुआ था? 1926 में। पठानकोट कांगड़ा जोगिंद्रनगर रेलवे लाइन का निर्माण कब हुआ था? 1926 में। himachal का सबसे छोटा बांध कौन सा है? पंडोह। himachal प्रदेश के प्रथम महिला पुलिस आईपीएस अधिकारी सतवंत अटवाल किस जिले से संबंधित है? बिलासपुर। himachal प्रदेश में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ी कौन है? मदन लाल बिलासपुर। बिलासपुर शहर की स्थापना किसने की थी? दीपचंद। मंडी कॉन्फ्रेंस 1946 की अध्यक्षता, मंडी कॉन्फ्रेंस 1946 की अध्यक्षता किसने की थी? जे एस ढिल्लो। निम्न में से किसे कविराज के नाम से भी जाना जाता है? पंडित पदम देव। himachal प्रदेश की किस नदी को लाल नदी के नाम से भी जाना जाता है? सतलुज। प्रसिद्ध स्थल मट्टन सिद्ध जो हमीरपुर जिले में स्थित है के लिए प्रसिद्ध है? ए और बी दोनों, हनुमान मूर्ति के लिए और कुश्ती के लिए। मटन सिद्ध हनुमान मूर्ति और कुश्ती के लिए। खदरेक गोम्पा himachal प्रदेश के किस स्थान पर है? केलोंग में। खदरेक गोम्पा केलांग में स्थित है। यूनाम सी झील कहाँ है? लाहौल स्पीति में। किन्नौर और तिब्बत के मध्य कौन सा दर्रा है? चोबिया। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किन्नौर और तिब्बत के बीच में कौन सा है? चोबिया। नेक्स्ट, himachal का सबसे छोटा बांध कौन सा है? पंडो डैम। माला नृत्य किया जाता है शिमला में। वर्षा का देवता पशुकोट किस जिले में पूजा जाता है? मंडी में। निम्न में से किसे प्राचीन समय में दामल के नाम से भी जाना जाता है? नूरपुर। दामल के नाम से जाना जाता है नूरपुर। छजियार और थंजियार किस जिले में स्थित है? बिलासपुर में। छजियार और थंजियार किस जिले में स्थित है? बिलासपुर में। सन उन्नीस सौ छियासठ में himachal प्रदेश में विलय में पहले नालागढ़ निम्न में वर्तमान के किस राज्य के अंतर्गत आता था? हरियाणा। 1950 में नालागढ़ किस राज्य का हिस्सा था? पंजाब। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा गया है कि 1950 में नालागढ़ किस राज्य का हिस्सा था? पंजाब। नेक्स्ट, धांती क्या है? चंबा की देसी शराब। धांती क्या है? चंबा की देसी शराब। परमवीर चक्र विजेता संजय कुमार किस जिले से संबंधित रखते हैं? बिलासपुर। बहादुरी का सर्वोच्च ब्रिटिश पुरस्कार का ब्रिटिश सरकार द्वारा कब निर्माण किया गया? अठारह सौ छप्पन में। बहादुरी का सर्वोच्च ब्रिटिश पुरस्कार का ब्रिटिश सरकार द्वारा कब निर्माण किया गया था? अठारह सौ छप्पन में, 1856। हिस्ट्री ऑफ मंडी पुस्तक किसने लिखी थी? विक्रम कायस्थ ने। himachal प्रदेश का सर्वश्रेष्ठ खेल पुरस्कार पशु पशुराम परशुराम पुरस्कार।
प्रसिद्ध एथलीट सुमन रावत किस जिले से संबंधित है? सुंदरनगर मंडी। नूरपुर राज्य का संस्थापक कौन था? जेठपाल। रानी का कोट नामक किला किस जिले में है? मंडी। हिमाचल प्रदेश अनिवार्य शिक्षा अधिनियम कब लागू हुआ? 1950 में। बाबा काशीराम का जन्म स्थान या जिला निम्न में से कौन सा है? कांगड़ा। हिमाचल प्रदेश सचिवालय के पुराने भवन का नाम क्या है? एलरसली। अपने बचपन और यौवन के वर्ष अमृता शेरगिल ने कहाँ व्यतीत किए थे? शिमला। सुमन रावत को परशुराम पुरस्कार किस वर्ष दिया गया था? अठारह सौ सत्तासी में। चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म किस स्थान पर हुआ था? जयपुर, राजस्थान में। चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जन्म कहाँ हुआ था? राजस-, जयपुर, राजस्थान में। छपरा क्या है? एक गांव का नाम। 2011 जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? किन्नौर। नेक्स्ट, सीक्रेट राज्य परिषद शिक्षा अनुसंधान एवं प्रशिक्षण किस जिले में है? सोलन। सीक्रेट कहाँ है? सोलन में। नेक्स्ट, 100 विश्व प्रसिद्ध सनावर स्कूल किस जिले में स्थित है? सोलन। विश्व प्रसिद्ध सनावर स्कूल किस जिले में स्थित है? सोलन में। प्रसिद्ध खेल का मैदान शिलारू हिमाचल के किस जिले में स्थित है? शिमला। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले हिमाचली कौन है? विजय कुमार। 1870 ईस्वी में कुल्लू में ब्रिटिश किस्म के सेब किसने लगाए थे? आर सी ली ने। आर सी ली ने। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सर्वप्रथम मनरेगा शुरू हुआ था? चंबा। हिमाचल प्रदेश में हैंडपंप परियोजना किस किसके नाम पर चलाई जा रही है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय। गुरु का लाहौर स्थान किस जिले में स्थित है? बिलासपुर। प्रसिद्ध स्थान सती पिलर कहाँ पर है? मंडी। सोनितपुर को अब इस नाम से जाना जाता है सरा, सरान। रूपीन घाटी के जिले में स्थित है किन्नौर। हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है? 15 अप्रैल। हिमाचल दिवस कब मनाया जाता है? 15 अप्रैल। किन्नौर को स्पीति से जोड़ने वाला सबसे ऊंची पहाड़ी दर्रा कौन सा है? कुंजुम। किन्नौर को स्पीति से कौन जोड़ता है? कुंजुम। निम्न में से किस घाटी का कियरदा दून घाटी के नाम से भी, किस घाटी को कियारदा दून घाटी के नाम से भी जाना जाता है? पोंटा घाटी को। लामा डल झील किस जिले में स्थित है? चंबा। सुजानपुर का किला जो 1705 ईस्वी बना किस राजा ने बनवाया था? अभयचंद ने। पार्वती नदी का उद्गम स्थान निम्न में से कौन सा है? मनतलाई झील कुल्लू।
दुदोन ग्लेशियर जो कुल्लू ज़िले में स्थित है, कहाँ का पानी किस नदी में मिलता है? पार्वती में। हिमालयन बोटेनिकल गार्डन किस ज़िले में स्थित है? शिमला में। काफ़ी बार पूछा गया ये। हिमालयन बोटेनिकल गार्डन कहाँ पर स्थित है? शिमला में। संगोली की संधि निम्न में से किसके बीच हुई थी? गोरखों व ब्रिटिश के मध्य। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हिमाचल प्रदेश में किस ज़िले में शुरू हुई थी? सोलन में। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुस्तक हिमालय सर्किट, हिमालयन सीक्रेट के लेखक निम्न में से कौन से हैं? जे डी खोसला। श्रीखंड शिखर किस ज़िले में स्थित है? कुल्लू। हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में जिप्सम का भंडार पाए जाते हैं? सिरमौर। मन के मीत नामक पुस्तक के रचयिता कौन है? शांता कुमार। धामी गोलीकांड के नेता भागमल सोहोटा को किस ज़िले में से बंद किया गया था? ज़िले में बंद किया गया था अंबाला जेल। किस जेल में बंद किया गया था? अंबाला जेल। नेक्स्ट, अर्जुन पुरस्कार विजेता और भारतीय महिला हॉकी टीम की कप्तानी कर चुकी सीता गो गोसाई किस ज़िले की निवासी हैं? सिरमौर। हिमाचल के क्रिकेट तिलकराज जिनकी छः गेंदों पर छः छक्के लगे थे, वह किस ज़िले से संबंध रखते हैं? बिलासपुर। श्यामा काली का मंदिर हिमाचल के किस ज़िले में स्थित है? मंडी। ये क्वेश्चन ये ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है क्रिकेट के तिलकराज छः गेंदों पर। नेक्स्ट, श्यामा काली का मंदिर हिमाचल के किस ज़िले में स्थित है? मंडी। अप्सरा कुंड हिमाचल के किस ज़िले में स्थित है? कांगड़ा। अप्सरा कुंड हिमाचल के किस ज़िले में स्थित है? कांगड़ा। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा अस्पताल पहले लेडी रीडिंग अस्पताल के नाम से जाना जाता था? कमला नेहरू अस्पताल। निम्न में से कौन सा म्यूजियम बोनी मून के नाम से जाना जाता है? State museum. शूश मेला किस ज़िले में लगता है? मंडी। महाकाली झील किस ज़िले में स्थित है? चंबा। पब्बर घाटी की प्रमुख नदी कौन सी है? पब्बर। पंडोह बाँध के किनारे कौन सा एनएच है? एन एच ट्वेंटी वन। किस झील को पद्माचन झील भी कहा जाता है? रिवालसर। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पंडोह बाँध के किनारे कौन सा एनएच है? एन एच ट्वेंटी वन, जो पठानकोट मंडी हाईवे है। नेक्स्ट, किस झील को पद्माचन झील के नाम से जाना जाता है? रिवालसर। तामसर दर्रा किस जिले में है? कांगड़ा। किस घाटी को दूध और शहद की घाटी भी कहते हैं? चंबा। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किस घाटी को दूध और शहद की घाटी कहते हैं? चंबा को। सुंदरनगर का पुराना नाम क्या था? बनेड़। जसवा राज्य के संस्थापक कौन थे? पूर्वचंद। जसवा राज्य के संस्थापक कौन थे? पूर्वचंद। दूसरे विक्टोरिया क्रॉस विजेता कौन है? भंडारी राम।
प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी दौलत राम संख्यान किस जिले से संबंध रखते हैं? बिलासपुर। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बाबा काशीराम को पहाड़ी गांधी की उपाधि किस स्थान पर दी थी? गदड़ीवाला में। गदड़ीवाला में। पंडित पदम देव का जन्म किस जिले में हुआ था? शिमला। की गोम्पा कहाँ पर है? काजा में। मंडी व कुल्लू के मध्य कौन सा दर्रा है? दुलाची। मंडी और कुल्लू के बीच में कौन सा दर्रा है? दलाची। दिवाली को किस जिले में कोजाला के नाम से जाना जाता है? दिवाली को किस जिले में कोजाला के नाम से जाना जाता है? लाहौल स्पीति। सुंदरनगर की स्थापना किसने की थी? गरुड़ सेन ने। लॉर्ड बेवल की पहल पर शिमला में वार्ता कब हुई थी? 25 जून 1945 में। 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस का धामी गोलीकांड निम्न में से किस स्थान पर हुआ था? हलोग में। himachal के किस क्षेत्र में रेसिडेंशियल कमिश्नर है? पांगी। नेक्स्ट, नारुग अभ्यारण्य किस जिले में है? मंडी। किन्नौर लोक साहित्य पुस्तक किसने लिखी थी? बंशी राम शर्मा ने। सबसे कम पंचायतों वाला जिला निम्न में से कौन सा है? लाहौल स्पीति। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? श्री कृष्ण चंद। हिमाचल प्रदेश का सबसे ऊंचा दर्रा कौन सा है? लूनी दर्रा। हिमाचल प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था कब शुरू हुई थी? उन्नीस सौ बावन में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था कब शुरू हुई थी? 1952 में। हिमाचल प्रदेश लोकसभा से निलंबित प्रथम सदस्य कौन है? सुरेश चंदेल। हिमाचल प्रदेश लोकसभा में निलंबित प्रथम सदस्य कौन है? सुरेश चंदेल। हिमाचल प्रदेश का प्रथम पुरुष कथक नर्तक कौन था? दिनेश गुप्ता। सावड़ा कूड़ परियोजना किस नदी पर स्थित है? यमुना। यमुना। निम्न में से कौन सा नेता पजौता आंदोलन से संबंधित नहीं था? अमरनाथ। बाकी तीनों संबंधित हैं, मियाँ चूचू, बस्तीराम और वैद्य सूरतराम। अमरनाथ नहीं था। आगे, झिंड फूक या बरार फूक क्या है? लड़की द्वारा भगाकर विवाह करना। झिंड फूक या बरार फूक क्या है? लड़की द्वारा भगाकर विवाह करना। नेक्स्ट, प्रसिद्ध गोगा गूगा मेला किस जिले में स्थित होता है? लगता है बिलासपुर। भैंसों का मेला किस जिले में लगता है? बिलासपुर। जांगी बौद्ध स्थल कहाँ पर स्थित है? किन्नौर। गाय की पूजा निम्न में से किस जिले की उत्सव में की जाती है? बहुला। सराही यात्रा किस जिले में प्रसिद्ध है? कुल्लू में। प्रसिद्ध चित्रकार स्वर्गीय चंद्रलाल रैणा किस जिले से संबंधित थे? कांगड़ा। चंबा का लक्ष्मी नारायण मंदिर कितने मंदिरों का समूह है? छः। हिमाचल प्रदेश के किस जिले को चंचोली यात्रा प्रसिद्ध है? कुल्लू। पंगवालों की देवी कौन है? शक्ति।
धर्मशाला का पुलिस ग्राउंड के नाम किस महान नेता के नाम पर रखा गया है? सुभाष चंद्र बोस। नालागढ़ आंदोलन की घटना कब हुई थी? 1877 में। टूरिज्म आंदोलन किस जिले से संबंधित है? शिमला। बिलासपुर की झुग्गा आंदोलन में से किस राजा का विरोध किया गया? अमरचंद। अशोक ने हिमाचल में बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए किस भिक्षु को भेजा? मजीझम मजीजम। अशोक ने हिमाचल के इस जिले में कुछ स्तूपों का निर्माण किया? कुल्लू। पहाड़ी चित्रकला पुस्तक के लेखक कौन है? किशोरीलाल वैद्य। गारा के जिले की उपबोली है लाहौल स्पीति। लोकगीत झुर्री किस जिले से संबंधित है? ए और बी, शिमला और सिरमौर। चंबा के हरि हरि राय मंदिर में से किस देवता की चतुर्मुखी प्रतिमा? विष्णु। शिमला भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? राजकुमारी अमृत कौर ने। हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर छोटी तिब्बत कहते हैं? लाहौल स्पीति को। उन्नीस सौ छियालीस में पहाड़ी रियासतों के राज्य के निर्माण की सबसे पहले पहले मांग किसने की थी? ठाकुर हजारा सिंह ने। लाहौल स्पीति जिले में स्थित रोंग टोंग जल विद्युत की क्षमता कितनी है? आंसर is 120 megawatt. Next, एक सौ पचासवीं बिनवा जल विद्युत परियोजना किस जिले में है? कांगड़ा। कांगड़ा जिले का विश्व प्रसिद्ध रॉक कट मंदिर निम्न में से किस शैली में बना है? शिखर शैली। कांगड़ा कला संग्रहालय में निम्न में से किस स्थान पर है? धर्मशाला। लाहौल स्पीति में स्थित मृकुला देवी मंदिर किसने बनवाया था? अजय वर्मन ने। कांगड़ा का डल मेला किस माह में लगता है? अगस्त में। इस निम्न में से बिलासपुर जिले के किस स्थान पर विरोजा फैक्ट्री है? रघुनाथपुरा में। बूढ़ा क्या है? एक नृत्य का नाम। कोट कहलूर का निर्माण किसने करवाया था? काहलचंद ने। पटकू और लुच किस क्षेत्र के लोगों का पहनावा है? कुल्लू। विश्व प्रसिद्ध मसरूर मंदिर रॉक कट कितने मंदिरों का समूह है? पंद्रह। मंडी की गदर पार्टी का सक्रिय सदस्य कौन है? हृदय राम। राज्यपाल का निवास पीटर हॉफ किस वर्ष चला? किस वर्ष जला? 1981 में। हिमाचल प्रदेश में तीन स्तरीय पंचायती राज कानून कब लागू हुआ था? 1968 में। बाबा काशीराम को पहाड़ी बुलबुल की किसने संज्ञा दी थी? सरोजिनी नायडू ने। शिमला पहला सेब का बगीचा कहाँ लगाया गया था? मशीबरा में। हिमाचल में कौन सा स्थान छोटी विलायत के रूप में जाना जाता है? शिमला।
भृंगतुंग पर्वत को किस नाम से जाना जाता है? राहतोंग जोत। रैखिक का पैतृक गांव कौन सा देश है? सोवियत संघ। रॉकिक। पुराने बिलासपुर नगर के यदमुनेश्वर एवं रघुनाथ मंदिर किसने स्थापित किए? पांडव ने। मंडी के प्रसिद्ध देवता निम्न में से कौन है? महा माहुनाग। शिव की दर्रा कहाँ स्थित है? कहाँ तक स्थित है? किन्नौर से तिब्बत। नेक्स्ट देखते हैं, himachal के किस गांव में प्रवेश करने से पहले मुखिया की आज्ञा लेनी पड़ती है? मलाना। औरंगजेब के रामपुर के किस राजा को छत्रपति की उपाधि दी थी? प्रद्युम्न। अपने नाम के पीछे वर्मन लगाने वाला चंबा का पहला शासक कौन था? आदित्य वर्मन। विश्व की सबसे ऊंची सड़क निम्न में से कौन सी है? मनाली लेह सड़क। सतलुज नदी सबसे पहले himachal के किस जिले में प्रवेश करती है? किन्नौर। चंबा घाटी को दो भागों में बांटने वाली निम्न में से कौन सी है? रावी। विश्व की सबसे ऊंचा हवाई अड्डा निम्न में से कौन सा है? लेह। तंगलिक प्रसिद्ध खड्ड जिसमें अभ्रक पाया जाता है किस जिले में स्थित है? कांगड़ा। साहिल वर्मन की रानी ने किस स्थान पर अपनी बलि चढ़ाई थी? बलोटा में। भरमौर का नारसिंह मंदिर बनवाने वाली रानी का कौन थी? त्रिभुवन रेखा देवी। 1514 में कौन से सिख गुरु बुशर आए थे? गुरु नानक देव। छातीपुर का किला निम्न में से किस किस जिले में है? बिलासपुर। सेंट रोजा वो मेरिकोजा निम्न में से किसकी किस्में है? पलम। छोटी सरिता निम्न में से किस नदी के सहायक नदी है? रावी। पतरोड़ एक सब्जी है। जहांगीर और नूरजहां कांगड़ा किस वर्ष पधारे? 1622 में। जहांगीर और नूरजहां। लती की संधि सोलह सौ तिरासी किन राज्यों के राजाओं के बीच हुई थी? तिब्बत और रामपुर। मंडी को जब लूटेंगे आसमानी गोले छूटेंगे, ये शब्द किसके हैं? गुरु गोविंद सिंह के। वन लगाओ रोजी कमाओ योजना किसने शुरू की थी? शांता कुमार ने। महात्मा गांधी की हत्या का मुकदमा शिमला के किस भवन में चला था? पीटर हॉफ में। ले अयस्क लौ अयस्क हिमालय में कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन ए और बी, कांगड़ा और मंडी दोनों जगह में। प्राचीन तायुल गोम्पा में किस बौद्ध भिक्षु की मूर्ति है? पद्म संभव की। शिवालिक क्षेत्र को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? निम्न पहाड़ी क्षेत्र।
सांगला घाटी किस जिले में स्थित है? किन्नौर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किन्नौर में। himachal के किस भाग में जलवायु गर्म है? दक्षिणी भाग। चैडविक जलप्रपात शिमला में किस स्थान पर है? समर हिल। निम्न में से कौन सी झील सात झीलों का समूह है? लामा झील, डल। कांगड़ा और बड़ा बंगाल के बीच कौन सा दर्रा है? तामसर। himachal प्रदेश का सबसे बड़ा मंदिर कौन सा है? लक्षणा देवी। हाल ही में किस जिले के सैनिक को शौर्य चक्र दिया गया? चंबा। चंबा सेवक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1936 में। चंबा लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? 1936 में। नेक्स्ट, सत्यानंद स्टोक्स ने पहला बगीचा कहाँ लगाया था? कोटगढ़ में। सिरमौर और शिमला के जिलों के बीच कौन सी पर्वत श्रृंखला है? चूड़धार। ये इंपॉर्टेंट है, सिरमौर और शिमला के बीच में कौन सी है? चूड़धार। सुप्रसिद्ध क्रांतिकारी अजीत सिंह की समाधि himachal के किस स्थान पर है? पंचपुला में। शिमला के रिज के मैदान पर स्थित प्राचीन चर्च का नाम क्या है? क्राइस्ट। हाल ही में himachal के सैनिक को बहादुरी के लिए शौर्य चक्र दिया गया वीर सिंह बहादुर को। चाय तैयार करने वाले कारखाना himachal में किस स्थान पर है? वीर। प्रसिद्ध किला गोरख टीला himachal के किस जिले में है? सोलन में। नेक्स्ट, himachal कौन सा गांव देश का पहला धरोहर गांव बन गया? परागपुर। 1905 में नालदेहरा में सर्वप्रथम गोल्फ खेल खेलकर किसने अपने खेल की शुरुआत की थी? लॉर्ड कर्जन ने। भारत के धार्मिक स्थल बल्ले दा पीर himachal के किस जिले में स्थित है? भारत का प्रसिद्ध धार्मिक स्थल बल्ले दा पीर himachal के किस जिले में स्थित है? कांगड़ा में। himachal प्रदेश की सुदूर पूर्व की नदी निम्न में से कौन सी है? यमुना। क्षेत्रफल की दृष्टि से himachal का भारत का कौन सा स्थान है? अठारहवां। चंबा जिला निम्न में से किन दो जिलों से घिरा हुआ है? कांगड़ा और लाहौल स्पीति। himachal की सोलह सिंगी धारा की जिले में स्थित है? हमीरपुर। रघुनाथ जी का मंदिर himachal के जिले में स्थित है? कुल्लू। किन्नौर जिले को के किस फसल को छो के नाम से भी जाना जाता है? मक्की। किन्नौर जिले में स्थित चरागा स्थान किस धातु के लिए जाना जाता है? चांदी। चंबा दुग्ध परियोजना किस वर्ष शुरू की गई थी? 1968 में। जिला कुल्लू में अंग्रेजी किस्म के सेब प्रथम बार किस वर्ष लगाए गए थे? 1870 में। नटेरी नेटर नेरटी शाहपुर कांगड़ा की लड़ाई किनके मध्य हुई थी? संसार चंद तथा राज सिंह।
नरेटी शाहपुर कांगड़ा की लड़ाई किस किस मध्य हुई थी? संसार चंद और राजा सिंह। बिलासपुर के किस राजा का काल बिलासपुर राज्य की सुनहरी युग में माना जाता है? हीराचंद। हरि सिंह नलवा के नाम पर लोग कांपते थे। वे किसकी सेनाओं का जनरल था? गोरखों की। चोबिया दर्रा किस स्थान पर और किस स्थान तक जाता है? लाहौल से भरमौर। पादरी दर्रा किन किन स्थानों के मध्य है? चंबा भद्रवाह। मनरेंग दर्रा किस, कहाँ से कहाँ तक है? किन्नौर से स्पीति तक। कांगड़ा के कटोच वंश के अंतिम शासक का नाम क्या था? संसार चंद सेकंड। कांगड़ा इतिहास में सबसे वीर शासक कौन थे? अभयचंद। सोलह सौ छियासी भकानी का युद्ध गुरु गोविंद सिंह और किस ज़िले के राजा के बीच में हुआ था? बिलासपुर। हमीरपुर कस्बे का निर्माण किस सन में हुआ था? सत्रह सौ आफ्टर डेथ एडी। पुंगखंड की किस नदी का सहायक नदी है? ब्यास। पंजाब की सीमा से लगने वाले हिमाचल के ज़िले निम्न में से कौन से हैं? पंजाब की सीमा से लगने वाले हिमाचल के कौन कौन से? बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोलन, बिलासपुर, ऊना और कांगड़ा। सोलन, बिलासपुर, ऊना व कांगड़ा। शली चोटी किस ज़िले में पड़ती है? शिमला। किलाड़ कहाँ पर स्थित है? पांगी। हिमालयन रियासत, ये भी इंपॉर्टेंट है। किलाड़ कहाँ पर स्थित है? पांगी। हिमालयन रियासती प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतालीस में। हिमाचल प्रदेश विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? विद्या स्टोक। खीर गंगा गर्म पानी चश्मा किस घाटी में है? पार्वती। हिमाचल की तिब्बत से लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है? 500 किलोमीटर। हिमाचल की तिब्बत से लगने वाली अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितनी है? 500 किलोमीटर। प्रदेश का सबसे लंबा पुल कौन सा है? पोंटा पुल। प्रदेश का सबसे लंबा पुल कौन सा है? पोंटा पुल। थोन थोन चो मिलन किस ज़िले में लगता है? लाहौल स्पीति। तीनान भाषा किस घाटी में बोली जाती है? चंद्रा घाटी। चंबा में मनाए जाने वाले त्यौहार नावला में किस देवता की पूजा की जाती है? शिव की। कुल्लू राज्य में किस स्थान पर अर्जुन ने शिव की आराधना कर दिव्यास्त्र प्राप्त किए थे? दियो टिब्बा। जुबल का पुराना नाम क्या था? दयोरा। पचौता आंदोलन के मुख्य नेता कौन थे? ए और बी, लक्ष्मी सिंह और वैद्य सूरज सिंह। शिव का कैलाश पर्वत कौन से ज़िले में है? किन्नौर। चंबा का रथ मेला चंबा का रथ मेला किसका प्रतीक है? ममासुर। बजौरा में किस देवता का मंदिर प्रसिद्ध है? शिव। कसौली में सेना द्वारा विद्रोह किस वर्ष हुआ था? अठारह सौ सत्तावन में। बिलासपुर की कहानी पुस्तक के लेखक कौन है? अक्षर सिंह। बिलासपुर की कहानी क्या कौन है? अक्षर सिंह। हिमाचल की किस जिले में सबसे कम आलू की पैदावार होती है? हमीरपुर। फॉसिल पार्क हिमाचल किस जिले में है? सिरमौर। अवलोकितेश्वर बौद्धित्व की संगमरमर की मूर्ति किस कितनी भुजाएं हैं? अवलोक अवलोकितेश्वर बौद्धत्व की संगमरमर की मूर्ति में कितनी भुजाएं हैं? आठ। कामास्था देवी मेला किस जिले में लगता है? ऊनिया ऊना। हिमाचल की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है? रेणुका। चकली किस हिमाचली रियासत का सिक्का है? चकली किस हिमाचली रियासत का सिक्का था? चंबा। गुलेर कांगड़ा के किस राजा को शाहजहां ने शेर अफगान की उपाधि दी थी? रूपचंद को। पांडवों ने बारह साल तक वनवास किस क्षेत्र में बिताया था? महासू। पांडवों ने बारह साल तक वनवास किस क्षेत्र में बिताया था? महासू। हिमाचल प्रदेश किन पहाड़ों में स्थित है? पश्चिमी हिमालय। प्रसिद्ध मेला नाग यो, नयोजना नयोना किस जिले में संबंधित है? सिरमौर। राज्यसभा में हिमाचल प्रदेश से कांग्रेस दल के उपनेता का नाम क्या है? आनंद शर्मा। हिमाचल के क्षेत्र को ठंडा मरुस्थल के नाम से जाना जाता है स्पीति। प्रसिद्ध धार्मिक लोक नृत्य मकर किस जिले से संबंधित है? लाहौल स्पीति। हाल ही में हिमालय का कौन सा चिड़ियाघर तेंदुओं के भागने के कारण सुर्खियों में रहा? गोपालपुर। थ्री हंड्रेड रली पूजन का प्रथा का संबंध कांगड़ा के रस्म से है विवाह। स्थानीय नस्ल इंडिका का संबंध किस निम्न में से किसका है? मधुमक्खी। अठारह सौ सतहत्तर में अंग्रेजों ने जसवां जागीर किसे सौंपी थी? रणसिंह को। शिमला स्थित गेटी थिएटर का वास्तुकार निम्न में से कौन था? एच डार्विन। दो बच्चों के बदले जाने के कारण कौन सा अस्पताल सुर्खियों में रहा था? कमला नेहरू अस्पताल शिमला। नीरज का सुप्रसिद्ध सूर्य मंदिर किस नदी के किनारे है? सतलुज। मनी राम पटवारिया लोकगीत किस जिले से संबंधित है? मंडी। बिलासपुर में किस स्थान पर पशु प्रजनन केंद्र स्थापित है? कोठीपुरा। कौरवों और पांडवों के द्वारा द्रोणाचार्य का संबंध किस जिले से है? कौरवों और पांडवों के गुरु द्रोणाचार्य का संबंध किस जिले से है? किन्नौर। हिमाचल प्रदेश का पहला राज्यसभा सदस्य कौन था? चिरंजी लाल वर्मा। संगोली की संधि कब वर्ष हुई थी? 1815 में। पजौता आंदोलन किस जिले में हुआ था? सिरमौर।
कुंजुम दर्रा किस घाटी में है? स्पीति। कुंजुम दर्रा किस घाटी में है? स्पीति। अमृत मिशन के तहत बेहतर कार्य के लिए किस जिले को पुरस्कार दिया गया? शिमला। एशिया की आड़ू की घाटी किसे कहते हैं? सिरमौर को। निम्न में से किस जिले में पायराइट पाया जाता है? शिमला। हिमालय का वह कौन सा राज्य था जिसने दिल्ली पर आक्रमण किया और जीतकर वापस लौटा था? रूपचंद। सोहनी माहीवाल पॉइंट किस जिले में है? चंबा। हिमाचल में कितने राष्ट्रीय पार्क हैं? दो। प्रसिद्ध बगलामुखी मंदिर हिमाचल के किस जिले में स्थित है? कांगड़ा। ट्रैक्टर निर्माता कंपनी ने हिमाचल के स्थान पर अपना कारखाना लगाया है? अंब। पजौता आंदोलन किस जिले में हुआ था? सिरमौर। कुंजुम दर्रा किस घाटी में है? स्पीति। अमृत मिशन के तहत बेहतर कार्य के लिए किस जिले को पुरस्कार दिया गया था? शिमला। एशिया की आड़ू की घाटी किसे कहते हैं? सिरमौर। निम्न में से किसे किस जिले में पायराइट पाया जाता है? शिमला। हिमाचल का वह कौन सा राजा था जिसने दिल्ली पर आक्रमण किया और ज, ज, जीत कर वापस लौटा था? Veerchand, sorry Roopchand. Next, Sohni Mahiwal point किस जिले में है? चंबा। हिमाचल में कितने राष्ट्रीय पार्क हैं? दो। प्रसिद्ध बगलामुखी मंदिर हिमाचल के जिले में है? कांगड़ा। ट्रैक्टर निर्माता कंपनी अम्ब में खुली है। प्रजातंत्र आंदोलन किस जिले में हुआ था? सिरमौर। कुंजम दर्रा किस घाटी में? स्पीति। अमृत मिष्टान के तहत बेहतर कार्य के लिए किस जिले को पुरस्कार दिया गया था? शिमला। एशिया की आड़ू की घाटी किसे कहा जाता है? सिरमौर। निम्न में से किस जिले में पायराइट पाया जाता है? शिमला। हिमाचल का कौन सा राज्य जिसने दिल्ली पर आक्रमण किया और जीतकर वापस लौटा? रूपचंद। सोहिनी महिवाल पॉइंट किसे कहते हैं? चंबा। हिमाचल में कितने राष्ट्रीय पार्क हैं? दो। प्रसिद्ध बगलामुखी मंदिर हिमाचल के किस जिले में है? कांगड़ा। ट्रैक्टर निर्माता कंपनी हिमाचल के अम्ब में। कुंगली वन्य जीव अभयारण्य हिमाचल के जिले में है? चंबा। कुंगती वन्य जीव बिहार बिहार हिमाचल के जिले में है? चंबा। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा सामान्य बेरोजगारों को कितने रुपए मासिक भत्ता दिए जाने की घोषणा की गई? हजार रुपये। बिलासपुर जिले की सीमा निम्न में से किस जिले के साथ लगती है? सिरमौर। निम्न में से कौन सा दर्रा लाहौल को स्पीति से अलग करता है? कुंजुम। निम्न में से कौन सा नृत्य हिमाचल प्रदेश का नहीं है? नौटंकी। बाकी स्वांग, नाटी और करियाल ये हिमाचली है। हिमाचल प्रदेश के कटोच वंश का स्थापक कौन था? संसार चंद।
आईपीएल के कितने मैच धर्मशाला में आयोजित हो रहे हैं? ये ओल्ड क्वेश्चन है, इसको आप गूगल पे सर्च कर लें एक बार। और वैसे भी आईपीएल इस बार का तो पोस्टपोन्ड ही है। मोहम्मद बिन के आक्रमण ग्यारह सैंतीस ईस्वी के समय कांगड़ा का शासक कौन था? पृथ्वीचंद। himachal कौशल विकास के वर्तमान निदेशक कौन है? विक्रमादित्य सिंह। himachal प्रदेश का प्रसिद्ध जूरी पुल निम्न में से किस नदी पर बना है? सतलुज। कुंगती वन्य जीव विहार himachal प्रदेश के किस जिले में है? चंबा। himachal प्रदेश सरकार द्वारा सामान्य बेरोजगारों को कितने रुपये मासिक भत्ता दिए जाने की घोषणा की गई? हज़ार। बिलासपुर जिले की सीमाएं निम्न में से कितने जिले को लगती हैं? सिरमौर। निम्न में से कौन सा दर्रा लाहौल स्पीति से अलग करता है? कुंजुम। निम्न में से कौन सा नृत्य himachal प्रदेश की का नहीं है? नौटंकी। himachal प्रदेश में कटोच वंश का संस्थापक कौन थे? संसार चंद। कौन थे? संसार चंद। नेक्स्ट, आईपीएल के कितने मैच ये हो गया था। himachal में कौशल विकास के वर्तमान निदेशक कौन है? विक्रमादित्य सिंह। himachal प्रदेश का प्रसिद्ध जूरी पुल निम्न में से किस नदी पर बना था? सतलुज। राजा संसार चंद ने बिलासपुर पर आक्रमण किस वर्ष किया था? सत्रह सौ पंचानवे में। मंडी के किस शासक ने 1625 में कमलाह किले का निर्माण किया था? सूरज सेन ने। himachal कौन सा जिला फॉरबिडन लैंड के रूप में जाना जाता है? Kinnaur. Prayagraj international film festival को चयनित हिमाचली भूमि कौन सी है? बणा बणा में। सावन द्वादश मेला कहाँ पर लगता है? नाहन में। हज़ार मेगावाट क्षमता की तंदोग जल विद्युत परियोजना निम्न में से किस नदी पर बनी है? सतलुज। पब्बर इतिहास व संस्कृति के नाम की पुस्तक किसने लिखी है? जया चौहान। कुमार सेन की शिक्षा का प्रमुख देवता किसे माना जाता है? कोकस्वर महादेव। पद्म सिंह महल himachal प्रदेश के किस स्थान पर है? रामपुर। himachal का जन्म कब हुआ था? पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। himachal प्रदेश का उच्च न्यायालय कब बना? उन्नीस सौ इकहत्तर में। उससे पहले दिल्ली के अंडर था। प्रसिद्ध झरना भागसूनाथ himachal प्रदेश के स्थान पर है धर्मशाला। शिमला के रिज पर पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को पूर्ण राज्यत्व का घोष की घोषणा किसने की थी? पूर्ण राज्य राज्यत्व की घोषणा किसने की थी? श्रीमती इंदिरा गांधी ने। तारा देवी का प्रसिद्ध मंदिर किस जिले में स्थित है? शिमला में। शिमला में। शनि किस क्षेत्र का प्रमुख धार्मिक नेता माना जाता है? लाहौल स्पीति। himachal प्रदेश में वर्तमान में कुल कितनी पंचायतें हैं?
वर्तमान में कितनी कितनी पंचायतें हैं? तीन हज़ार दो सौ तरतालीस। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिमाचल में वर्तमान में कितनी कुल पंचायतें हैं? तीन हज़ार दो सौ तरतालीस। मेगावाट में सॉरी मैग्नाइट खनिज हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पाया जाता है? चंबा में। हिमाचल में तकनीकी शिक्षा शिक्षा संस्थान सुंदरनगर इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? 1959 में। वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री कौन है? वर्तमान में हिमाचल के शिक्षा मंत्री, ये आंसर गलत है, इसको आप गूगल पर सर्च करें। नेक्स्ट, लाहौल स्पीति जिला किस वर्ष बना था? उन्नीस सौ छियासठ में। इनमें से कौन सा जिला लाल सोने की खान के नाम से जाना जाता है? सोलन। निम्न में से चंबा का कौन सा राजा मुगल सम्राट अकबर का समकालीन राजा था? प्रताप सिंह वर्मन। हिमाचल का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? सोलन को। देव मिलन कुंभ निम्न में से किस पूर्व पर्व का दूसरा नाम है? कुल्लू के दशहरे को हम क्या कहते हैं? देव मिलन कुंभ। हिमाचल का शीत मरुस्थल के नाम से किस जिले को जाना जाता है? लाहौल स्पीति को। रूट बोरर क्या है? सेब में लगने वाली बीमारी का नाम। हिमाचल प्रदेश की किस नदी में चांदी पाई जाती है? चिनाब। हिमाचल प्रदेश का सबसे पुराना समाचार पत्र क्षेत्रीय तेज सर्वप्रथम किस वर्ष प्रकाशित हुआ था? उन्नीस सौ चौंतीस में। हिमाचल के प्रदेश के पहले DGP director general of police कौन थे? आई बी नेगी। शिमला स्थित शिमला स्थित कैनेडी हाउस किस वर्ष बना था? 1822 में। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया 1822 में। हाल में हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष के लिए निर्मित धर्मवीर सिंह राणा हिमाचल के किस जिले से संबंधित है? पालमपुर कांगड़ा। ये भी ओल्ड क्वेश्चन है। हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग एच पी पी एस सी के नवनियुक्त सचिव कौन है? जितेंद्र सिंह कंवर। ये भी पुराना क्वेश्चन है, इसको आप न्यू सर्च कर लें। हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग की स्थापना कब हुई थी? पब्लिक सर्विस कमीशन की उन्नीस सौ इकहत्तर में। पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ इकहत्तर की हिमाचल प्रदेश भारतीय संघ के डैश राज्य के रूप में अस्तित्व में आया अठारहवें। हिमाचल प्रदेश से कितने राज्यों की सीमा जुड़ी हैं? पाँच। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश कितने राज्यों से जुड़ी है? पाँच। उस गद्दड़ का क्या नाम था जिसे कांगड़ा के राजा संसार चंद ने प्यार हो गया था? नोखू। उस गद्दड़ का क्या नाम था जिसे कांगड़ा के राजा का संसार चंद को प्यार हो गया था? नोखू। रामलोक मंदिर हिमाचल के जिले में बन रहा है? सोलन। हाल ही में इको टूरिज्म पार्क किस स्थान पर बनाया गया? नाहलदेरा में। ओलंपिक हॉकी टीम का नेतृत्व करने वाला पहला हिमाचली कौन था? चरणजीत सिंह। हाल ही कोल्ड ड्रिंक्स में कितने प्रतिशत सेब का रस मिलाया जाता है? मिलाया जाना अनिवार्य किया गया है पाँच परसेंट। पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह के से संबंधित आय से अधिक संपत्ति मामले की सुनवाई किस अदालत में हुई थी? तीस हजारी।
सॉरी। हाल ही में प्रदेश से मंत्री कर्ण सिंह का निधन हुआ, वह किस विभाग के मंत्री थे? आयुर्वेद विभाग। ओल्ड क्वेश्चन। मंडी में नमक की खानों को किस वर्ष खोदा गया? 1941 में। हिमाचल प्रदेश के किस शहर में स्काई बस चलाने की योजना बन रही है? धर्मशाला। हिमाचल प्रदेश की भाजपा के नए प्रभारी कौन बनाए गए हैं? मंगल पांडे। हिमाचल प्रदेश के राज्य बिजली बोर्ड की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में। हिमाचल प्रदेश वॉर काउंसिल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? इंद्र सिंह। मित्रसेन भवन हिमाचल प्रदेश में कहाँ स्थित है? परागपुर कांगड़ा में। हिमाचल प्रदेश की सीता गोसाई किस क्षेत्र से प्रसिद्ध प्रसिद्धि सीता गोसाई किस क्षेत्र में प्रसिद्धि मिली है? हॉकी में। किन्नौर की स्थानीय भाषा में री शब्द का क्या अर्थ होता है? चिलगोजा। री का क्या मतलब होता है किन्नौर में? चिलगोजा। Thank you so much. हाँ, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको बार बार इस वीडियो को रिपीट कीजिए। Thank you so much.